Hello friends, once again welcome back in my channel. मैं हूं Akash Pandey और आप देख रहे हैं unique civil make yourself unique. कैसे हो आप लोग? दोस्तों, आप सब में से मैक्सिमम लोग AutoCAD सॉफ्टवेयर के बारे में जानते होंगे। आज का टॉपिक का importance of AutoCAD in civil engineering career, बहुत बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है, इसलिए पूरा ध्यान से समझना और उसके बाद कमेंट में अपनी भी राय देना कि हाँ मेरा AutoCAD से कितना बेनिफिट हुआ। सब लोग अपना इंपॉर्टेंस या फिर बेनिफिट कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। चलिए शुरू करते हैं जी। Civil engineering का ऐसा कोई भी बच्चा नहीं होगा जो AutoCAD सॉफ्टवेयर का नाम नहीं सुना होगा। मैक्सिमम लगभग 90% लोग कॉलेज के दिनों में AutoCAD कर लेते हैं। बहुत ढेर सारे लोग जाते हैं वहाँ पर सेमिनार के माध्यम से AutoCAD सिखाते हैं, कुछ लोग वहाँ से कर लेते हैं, कुछ लोग बाहर इंस्टीट्यूट से में कर लेते हैं। अच्छी बात है, आप लोगों ने AutoCAD का थोड़ा बहुत कुछ न कुछ तो जरूर सीखा है। प्रॉब्लम क्या होती है? प्रॉब्लम यह होती है कि जब आप किसी जॉब के लिए जाते हो, जब आप किसी जॉब के लिए जाते हो और वहां पर देखते हो तो हर जगह पर दिखता है AutoCAD, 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 AutoCAD. अब आप सोचते हो क्या AutoCAD ही सबसे इंपॉर्टेंट है और क्या इसी से पूरा कैरियर हम अपनी परस्यू कर सकते हैं? AutoCAD हमारे ऑफिस जॉब की पहली सीढ़ी है गाइस। इस पे पूरा कैरियर नहीं टिका सकते हो, लेकिन इसके बिना आगे का कैरियर परस्यू नहीं कर सकते हो। ऐसी कोई भी डोमेन नहीं है, चाहे स्ट्रक्चर ले लो, चाहे बीम ले लो, मॉडलिंग ले लो, इंटीरियर ले लो, और या फिर कोई भी डोमेन जो civil engineering से रिलेटेड है, उसमें पहली सीढ़ी जो होती है वो AutoCAD है। अब जब पहली सीढ़ी आपने अच्छे से पढ़ रखी है, आगे की सीढ़ियां आपको आसान लगती हैं। बट समस्या यह है कि पहली सीढ़ी हम कहते तो हैं कि हमें आता है, बट एक्चुअल में नहीं आता है। आप बोल रहे हो कि सर क्या बात करते हो, हाँ यही बात करता हूं। आओ टेस्ट करना है। संडे को AutoCAD का टेस्ट सीरीज स्टार्ट है, आप सबको पता है, मैं पहले भी बता चुका हूं। AutoCAD का टेस्ट सीरीज जिसने भी ज्वाइन नहीं किया है, फटाफट Unique Civil ऐप आपके पास होगा ही, उसके बैचेस ऑप्शन में जाना और वहां पर बैच कोड डाल देना। क्या बताया था ना लास्ट टाइम एक वीडियो बना के, AutoCAD TS, AutoCAD test series, जिसने भी ऑलरेडी लगभग पचास साठ लोगों ने तो अप्लाई कर दिया है, जितने लोगों ने अप्लाई नहीं किया है, लास्ट टाइम बोले लोग कि etabs के लिए सर आपने बताया नहीं, भाई मैंने वीडियो बना के दे दिया था। अगर आपको चेक करना है अपना नॉलेज AutoCAD का तो उस टेस्ट सीरीज को ज्वाइन कर लो। संडे को ग्यारह बजे होगा, ग्यारह थर्टी पर, मतलब इलेवन थर्टी पर फिनिश होगा। थर्टी क्वेश्चन है, आप चेक कर लो कि आप कितने कैपेबल हो। चुन चुन के क्वेश्चन बना रहा हूं। संडे को ग्यारह बजे मॉर्निंग में अपलोड होगा, इलेवन थर्टी पर आपको रिजल्ट मिल जाएगा, आपको पता चल जाएगा आपको AutoCAD कितना आता है। चलिए ज्वाइन कर लिया, अगर नहीं किया तो वीडियो अभी थोड़ी देर वॉच कर लो, इसके बाद फट से जाके AutoCAD का टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर लेना। और ये मैं लास्ट में एक वीडियो दिखा दूंगा कि कैसे ज्वाइन करना है, तो आपको आइडिया लग जाएगा। चलिए अब बात करते हैं कि AutoCAD आप कितना बड़ा रोल प्ले करता है और अगर हमने AutoCAD सीख रखा है तो हम कहां तक की मीन कितने तक की सैलरी को गेन कर सकते हैं। तो गाइस एक कड़वा सच है कि AutoCAD पे सैलरी बहुत कम रहती है, ठीक है। आप सर्च करके देख लो, AutoCAD पर सैलरी स्टार्ट होती है एट थाउजेंड से। एट थाउजेंड डिप्लोमा के बच्चों को एट थाउजेंड पर लोग स्टार्ट करते हैं। कहने को लोग बोलेंगे नहीं सर एट थाउजेंड मिलता है भाई, एट थाउजेंड पर लोग काम करा रहे हैं। और जितने लोगों को इस चीज़ का एक्सपीरियंस होगा कमेंट करके बताना भी। इसके बाद बहुत होगा ten thousand, twelve thousand, fifteen thousand, eighteen thousand. मुझे इसके ऊपर AutoCAD के ऊपर बच्चे नहीं मिले अभी तक, प्रैक्टिकली बात बता रहा हूं, जो इससे ज़्यादा की सैलरी गेन कर रहे हो, जिनको सिर्फ AutoCAD आता हो। एटीन बहुत हाईएस्ट बोल रहा हूं, जिनके पास लगभग तीन साल का एक्सपीरियंस होगा उनकी बात कर रहा हूं। ये एक सच है। लेकिन अब आप सोचो कि जब अठारह हज़ार तक की सैलरी मिलेगी तो क्यों सीखना सर इसको, लेकिन यार प्रॉब्लम ये है कि अगर इसको नहीं सीखे तो दूसरे सॉफ्टवेयर सीख के भी अनसीखे रहोगे, मतलब सीखे नहीं रहोगे। तो इसके लिए भाई AutoCAD आपको सीखना कंपलसरी है। अब AutoCAD में कई ढेर सारे लोग होते हैं जो अलग-अलग चीज़ें सीख लेते हैं। भाई AutoCAD के लिए कंप्लीट जो काम की चीज़ है उस पर फोकस करो। मुश्किल से बीस से पच्चीस घंटे का जो लेक्चर है that is sufficient for AutoCAD. डेढ़ सौ घंटे मत सीखो कि हाँ कुछ भी नहीं हमने सीख सारा लिया, सिर्फ बीस से पच्चीस घंटे का लेक्चर सफिशियंट है AutoCAD के लिए। लेकिन जो AutoCAD हमें आना चाहिए। अब कई लोग सोच रहे होंगे सर क्या AutoCAD आना चाहिए, थोड़ा बता दीजिए। तो भाई देखो, AutoCAD के अंदर सबसे पहली चीज जो मेन उसका रोल है वो है प्लानिंग। अगर आपको प्लानिंग करना आता है आप परफेक्ट हैं। दूसरा उसका रोल होता है कि एलिवेशन और सेक्शन बेस्ट लेवल पे ड्रॉ करना, अगर आपको आता है तो आप AutoCAD में काफी हद तक आपको पता है। तीसरा उसका रोल होता है इंपोर्ट और एक्सपोर्ट का, मतलब आपको कोई फाइल इंपोर्ट करना है कोई फाइल एक्सपोर्ट करना है, ये पता होना चाहिए। चौथा उसका बहुत इंपॉर्टेंट नॉलेज आपको होना चाहिए लेयर्स का, लेयर को कैसे यूज करना है, कैसे ऑन ऑफ करना है, कैसे फ्रीज करना है, अनफ्रीज करना है। बहुत ढेर सारे वीडियो बनाए हैं मैंने इस पे, अगर प्लेलिस्ट पे जाके सर्च करोगे लगभग लगभग तीस पैंतीस वीडियोस मैंने यहाँ पर बनाए हुए हैं। जिसको भी कंप्लीट सीरीज चाहिए Unique Civil ऐप पर चले जाना। इस समय केवल फाइव हंड्रेड का AutoCAD का कोर्स है, टू फिफ्टी का मिल जाएगा, जो कि हैप्पी दिवाली कोड यूज करोगे तो टू फिफ्टी का मिल जाएगा। गर्लफ्रेंड का जितने का पिज्जा खिलाते हैं उतने में AutoCAD का कोर्स आ जाएगा लाइफ टाइम एक्सेस के लिए। चलिए, तो जिसको सीखना रहेगा बेहतरीन तरीके से वो जा सकता है, उसको स्टडी मटेरियल, सर्टिफिकेट सब कुछ आईएसओ सर्टिफाइड मिल जाएगा। फिलहाल प्लानिंग के साथ आपको लेयर्स आना चाहिए, लेयर्स के साथ ब्लॉक आना चाहिए गाइस। अगर ब्लॉक के बारे में जानकारी नहीं है, ब्लॉक में भी डायनेमिक और स्टैटिक दोनों ब्लॉक आपको पता होना चाहिए कि डायनेमिक कैसे यूज करते हैं, स्टैटिक कैसे यूज करते हैं। उसके बाद कुछ इंपॉर्टेंस कमांड है, जैसे कि आपका एक्सरेफ है जो इंडस्ट्री यूज की कमांड्स हैं, बाकी मैं लाइन पॉलीलाइन सर्किल की बात नहीं कर रहा हूँ।
एक्सरेप कमांड है हमारी, ओवरकिल कमांड है, पर्ज कमांड है, ये सब एक्चुअल में जब प्रैक्टिकली आप काम करते हो तो वहां पर इसकी जरूरत पड़ती है गाइस। ऑर्थो की यूज में जरूरत पता होता है, पता होना चाहिए, डायनेमिक इनपुट की यूज आपको पता होना चाहिए, पीडीएफ कैसे बनाएंगे, मतलब रिजल्ट कैसे प्रिंट करके देंगे, उसमें one ratio one, one ratio fifty क्या है, इसके बारे में आपको पता होना चाहिए, कलर प्रिंट कैसे निकाल के देंगे इसके बारे में पता होना चाहिए। These are the some important things in AutoCAD which is most important, जो आना ही चाहिए, बाकी है तो बहुत कुछ। चलिए, तो अब AutoCAD हमको सीखना कंपलसरी है, लेकिन अगर आपने सीख रखा है तो उसको ब्रश करना जरूरी है, मतलब उसको प्रिपेयर करना जरूरी है। ये आपके बीम के भी जॉब में आपको ये रोल प्ले करेगा और स्ट्रक्चर में भी ये रोल प्ले करेगा, क्योंकि स्टैड की ड्राइंग भी यही लाओगे, बीम की भी ड्राइंग यही लाओगे, हर जगह पे AutoCAD सेंटर है। डॉट डी डब्ल्यू जिसका फाइल फॉर्मेट होता है, किसी और स्टैड या etabs में इंपोर्ट करना है तो डॉट डी एक्स में इसको कन्वर्ट करना पड़ता है। तो गाइस इंपॉर्टेंस की बात करूं अगर रिजल्टेंट की, तो AutoCAD हर एक civil engineer को आना चाहिए जो अपने ऑफिस कैरियर को परस्यू कर रहा है। AutoCAD के साथ एक और अच्छी चीज है, अगर आपको जॉब नहीं मिल रही है और ऑफिस जॉब करना ही करना है तो ये एक ऐसा सोल्यूशन है जिस पर जॉब मिल ही जाती है। सिर्फ आप AutoCAD अच्छे तरीके से सीख लोगे, सेक्शन एलिवेशन सही से ड्रॉ करना सीख लोगे, प्लानिंग करना सीख लोगे, तो आपको जो ऑफिस का एक कैरियर होता है वो स्टार्ट मिल जाएगा। बट मैं सजेशन दूंगा कि केवल AutoCAD पर मत रुके रहना। This is the first step of office job, first step of your success. तो बेटर होगा कि इसके बाद आप revit और उसके बाद स्टैड थोड़ा थोड़ा करके स्टेप वाइज जाओगे। और फिलहाल तो जितनी लर्निंग करते जाओगे, कई बच्चे मुझे बोलते हैं सर मुझे कॉन्फिडेंस नहीं आता, staad.pro भी हमने मुझे आता है, मैंने सीख रखा है कॉलेज में, AutoCAD भी सीख रखा है, बट कॉन्फिडेंस नहीं आता कि मैं सही कर रहा हूं कि नहीं। तो कॉन्फिडेंस का सिर्फ एक उपाय है गाइज, वो उपाय है नॉलेज। जैसे जैसे नॉलेज आता जाएगा कॉन्फिडेंस इंक्रीज होता चला जाएगा। तो आपको AutoCAD कितना आता है आपको अगर पता करना है तो टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर लो, फ्री ऑफ कॉस्ट है। करना क्या है, Unique Civil ऐप डाउनलोड कर लिया मोबाइल में या लैपटॉप में, जहां पे भी आपको सुविधा पड़ी, और उसके बाद आपको बैचेस ऑप्शन में जाके AutoCAD T S A U T O C A D T S, T S मतलब टेस्ट सीरीज, बस इतना लिख के भेज देना है, मैं ज्वाइन कर दूंगा। आप संडे को आके वहां पर अपना परीक्षण कर लीजिएगा हमको AutoCAD कितना आता है, बट आना कंपलसरी है। होप आपको क्लियर हुआ होगा कि बिना AutoCAD के civil engineering के अंदर कैरियर अगर ऑफिस जॉब में आप स्टार्ट करना चाहते हो तो नहीं पॉसिबल है गाइस। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, चाहे सर्वे डिपार्टमेंट हो, चाहे एस्टिमेशन डिपार्टमेंट हो, चाहे स्ट्रक्चर में हो, चाहे बीम में हो, सबके लिए ये ऐसा चीज़ है जैसे आलू, सब्जियों में आलू होता है ना, बिना आलू के बहुत सी ऐसी सब्जियां हैं जो गलती से एक दो सब्जी भले बन जाती हैं, लेकिन मैक्सिमम सब्जी के लिए आलू कंपलसरी होता है। तो सेम इज AutoCAD also. चलिए thank you so much, hope आपको समझ में आया होगा। टेस्ट सीरीज जिसने ज्वाइन नहीं किया है ज्वाइन कर लो। जिसको अच्छे तरीके से AutoCAD अभी नहीं परफेक्ट है, बीस पच्चीस घंटे का Unique Civil ऐप पर लेक्चर दे दिया है, ढाई सौ रुपये का लेक्चर है, आराम से लाइफ टाइम एक्सेस करो। प्रैक्टिस मटेरियल दे दूंगा, अपने खुद के प्रोजेक्ट्स दे दूंगा, और साथ ही साथ आईएसओ सर्टिफाइड सर्टिफिकेट दे दूंगा, आप क्या चाहिए, ठीक है। थैंक यू सो मच, जय हिंद, जय भारत। और गाइस अगर आपको ये वीडियोस अच्छे लग रहे हो तो इनको सपोर्ट करो। हाँ, एक चीज़ और बताना भूल गया, लिंक्डइन पर मैंने पेज बना दिया है Unique Civil का, अगर किसी को फॉलो करने का मन करे, उनको लगे कि उपयोगी है ये चैनल हमारे नॉलेज के लिए, तो जाके Unique Civil पर हमारा जो पेज है उसको फॉलो लोग कर लेना। Thank you.